हेलो ऑल, हम लोग पढ़ रहे हैं जर्नल एंट्री का चैप्टर और कैसे हम जर्नल एंट्रियाँ करते हैं ये हम देख रहे हैं। और इसमें हम एक नई जर्नल एंट्री, सेल से रिलेटेड जर्नल एंट्री का कैसे ट्रीटमेंट करते हैं हम ये देखेंगे। तो अगर एंट्री है सोल्ड गुड्स, एक मिनट, अगर एंट्री है sold goods for cash rupees 15,000 और इसकी डेट भी देख लो आप, कुछ भी मान लो, सपोज 2021 अप्रैल 8, ये इसकी डेट है। तो इसका आप सॉल्यूशन कैसे करोगे? इसका सॉल्यूशन कैसे करोगे? सबसे पहले तो जर्नल का फॉर्मेट होता है, और जर्नल हम किसका बना रहे हैं, हम लिखेंगे यहाँ पे जर्नल ऑफ, किसका जर्नल है, जो मालिक है। अब देखो एक एंट्री में मालिक का नाम तो दिया नहीं हुआ, तो हम इसको खाली छोड़ देंगे। अब हम डेट में क्या लिखेंगे, 2021, पहले ईयर लिखेंगे, फिर अप्रैल 8, इसकी जर्नल एंट्री करेंगे। अब जर्नल एंट्री करते कैसे हैं देखो, पहली बात तो आपको यहाँ पे लोकेट करना है कौन कौन से अकाउंट्स हैं इस ट्रांजेक्शन्स के अंदर। Sold goods for cash, तो इसके अंदर दो अकाउंट हैं, एक तो आपका है कैश अकाउंट है और एक आपका है सेल्स अकाउंट। ठीक है, अब ये इनके टाइप क्या है, इनके टाइप क्या है, किस तरह के अकाउंट है। कैश अकाउंट तो रियल अकाउंट होता है और सेल्स अकाउंट होता है नॉमिनल, नॉमिनल अकाउंट होता है सेल्स अकाउंट। अब इनके रूल्स क्या होते हैं रियल अकाउंट के और नॉमिनल अकाउंट के? रियल अकाउंट का रूल होता है डेबिट what comes in और credit what goes out. Nominal account का रूल क्या होता है? Debit all expenses and losses, credit all profits and gains. Profits and gains बोलो या फिर इनकम भी बोल दो, ठीक है। तो ये इनके रूल होते हैं। अब ये देखो, जब आप सेल करते हो तो कैश बिजनेस में आता है या जाता है? बिजनेस में कैश आता है, बिजनेस में कैश आता है तो डेबिट what comes in, तो यहाँ पे कैश अकाउंट क्या हो जाएगा आपका, डेबिट हो जाएगा। और सेल्स अकाउंट एक नॉमिनल अकाउंट है, नॉमिनल अकाउंट का रूल क्या कहता है, सारे एक्सपेंसेस को डेबिट करो और सारी इनकम को क्रेडिट करो। अब सेल्स एक्सपेंसेस तो नहीं है, एक्सपेंस तो परचेज होता है, तो सेल्स उसका उल्टा होता है, सेल्स है हमारी एक इनकम, तो सेल्स को हम करेंगे क्रेडिट। तो इसमें एंट्री क्या हो जाएगी आपकी, sales sold goods for cash rupees 15,000, तो एंट्री हो जाएगी यहाँ पे cash account debited to sales account, और अमाउंट क्या होगी, 15,000। कैश अकाउंट डेबिट किया है तो डेबिट वाले कॉलम में लिख दोगे, और सेल्स अकाउंट हमने क्रेडिट करना है इसीलिए क्रेडिट वाले कॉलम में लिख देंगे। उसके बाद हम लिखते हैं नरेशन। नरेशन में क्या लिखते हैं, बीइंग लिख के जो क्वेश्चन है वो लिख दो, being sold goods for cash rupees 15,000। ये आपकी एंट्री बन गई है sold goods for cash rupees 15,000 की। अब देखो इससे जुड़ी हुई अगर उधार हुआ या फिर किसी ने चेक दिया, ठीक है, कैश की तो हमने कर दी कैश सेल की एंट्री, और अगर यहाँ पे उधार होता, उधार होता मतलब sold goods to A for 15,000, अगर ऐसे होता तो क्या करते हैं एंट्री। देखो कैश तो आया नहीं है, और जिसको हम उधार बेचते हैं तो वो हमारा क्या होता है, डेटर होता है, ठीक है। तो हम एंट्री क्या कर देंगे, A debit to sales account 15,000। तो यानी कि सेल्स की एंट्री ऐसी एंट्री जिसमें सब कुछ बता रखा हो, देखो ऐसी होती है। सेल्स की एंट्री क्या होती है, कैश अकाउंट डेबिट या फिर बैंक अकाउंट या फिर debtor debit to sales account. यानी कि अगर कैश में ट्रांजैक्शन है तो कैश को डेबिट कर दोगे, किसी ने चेक दे दिया तो आप बैंक को डेबिट कर दोगे, और अगर उधार है तो आप डेटर को डेबिट कर दोगे। जैसे कि हमने इस वाली एंट्री में ए को डेबिट किया है क्योंकि ए हमारा डेटर है। तो सेल्स की एंट्री इस तरीके से होती है। सेल्स की एंट्री क्या होती है, आपको सारी सेल्स की एंट्री याद करनी है तो आपको इसको याद करना पड़ेगा, कैश डेबिट, बैंक डेबिट और डेटर्स डेबिट टू सेल्स। तो कैश में सेल है तो कैश को डेबिट करोगे, बैंक, चेक से दिया है किसी ने पेमेंट तो बैंक को डेबिट करोगे, और अगर उधार दिया हुआ है तो आप डेटर को डेबिट करोगे।
ठीक है, और हमने लास्ट की वीडियो में पढ़ा था कि परचेज की एंट्री क्या होती है इस तरह की, तो परचेज की एंट्री क्या होगी वो भी मैं बता देता हूँ। परचेज अकाउंट को डेबिट करते हैं, टू कैश करते हैं अगर कैश में पेमेंट कर रहे हो आप, चेक से पेमेंट कर रहे हो तो बैंक, और अगर उधार है तो क्रेडिटर, क्योंकि क्रेडिटर कौन होते हैं, सप्लायर होते हैं जिनसे हम उधार खरीदते हैं। तो परचेज की एंट्री ये होती है। तो ये थी मेनली आपकी सेल्स की एंट्री। सेल्स की एंट्री हम इस तरीके से करते हैं, और इसमें जो जर्नल बना हुआ है यही आपको करना है। नीचे जो मैंने अकाउंट, टाइप ऑफ अकाउंट और रूल्स वगैरह लिखा हुआ है, ये आंसर में नहीं करना है, ये आपको रफ में देखना है। और कुछ एंट्रीज में अगर आप ये काम कर लोगे तो फिर आपको ये बनाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। So that is it for this lecture. Thank you.